10 जुलाई 2023 को सावन महीने का पहला सोमवार पड़ने वाला है। इस दिन बच्चे, बूढ़े, नवजवान, महिलाएं, बुजुर्ग सभी लोग भगवान शिव की विधिवत पूजा करके उनके लिए उपवास रखेंगे। कुछ लोग फलाहारी रखते हैं तो कुछ निर्जला, तो कई लोग पूरे दिन उपवास रखने के बाद शाम के समय में खाना खा लेते हैं। ऐसे में आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि सावन सोमवार का व्रत रखने वाले लोगों को क्या क्या खाना चाहिए और क्या नहीं। सावन महीने की क्या है खासियत? दरअसल शास्त्रों में सावन मास को सर्वोत्तम मास बताया गया है। वहीं इस बार अधिक मास यानी मलमास की वजह से ये सावन और भी ज्यादा खास हो गया है। साथ ही सावन के सोमवार की संख्या भी बढ़कर चार से आठ हो गई है। ये व्रत काफी चमत्कारिक माने गए हैं। ऐसे में कोई भी भूल करने से बचना चाहिए। तो चलिए जानते हैं कि आखिर सावन सोमवार व्रत के दौरान क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए। सावन सोमवार व्रत में क्या खाना चाहिए? फल व्रत के दौरान सबसे उत्तम आहार माना जाता है। अगर आप भी सावन सोमवार का व्रत रख रहे हैं तो आप फलाहार कर सकते हैं। इसके लिए आप किसी भी सीजनी फल का इस्तेमाल कर सकते हैं। कुछ लोग व्रत के दौरान आलू का सेवन करते हैं। इसे आप उबालकर सेंधा नमक के साथ खा सकते हैं, लेकिन ध्यान रहे कि इसे बार बार न खाएं। शाम के समय में बस एक बार इसका सेवन करें। सावन के व्रत में साबूदाने का सेवन भी किया जा सकता है। इसके लिए आप इसकी खीर, खिचड़ी या पकौड़ी के रूप में इसका सेवन कर सकते हैं। सावन व्रत के दौरान आप कच्चे नारियल का भी सेवन कर सकते हैं। ये एनर्जी देने का काम करता है। साथ ही ये सेहत के लिए काफी फायदेमंद होता है। अगर आप इसका सेवन व्रत के दौरान करते हैं तो आप पूरे दिन चुस्त और दुरुस्त बने रहेंगे। सावन सोमवार व्रत के दौरान पेठे का भी सेवन किया जा सकता है। दरअसल ये एक फल से ही बना होता है, इसलिए इसे उपवास के दौरान खाया जा सकता है। सावन सोमवार व्रत में क्या नहीं खाना चाहिए? अगर आप भी सावन सोमवार का व्रत रखने जा रहे हैं तो आप इस दौरान आटे का सेवन न करें। कहा जाता है कि आटे से बनी चीजों का सेवन करने से व्रत खंडित हो जाता है। सावन सोमवार व्रत में नमक खाने की मनाही होती है, लेकिन कई लोगों को बीपी जैसी समस्याएं होती है, तो ऐसे लोग सादे नमक की बजाय सेंधा नमक खा सकते हैं। सावन सोमवार व्रत में प्याज और लहसुन का भी सेवन नहीं करना चाहिए। ये चीजें तामसिक होती हैं और व्रत में इन चीजों को नहीं खाया जाता है। ये तो हुई बात कि सावन के महीने में व्रत करने वाली महिलाओं को क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए। अब मैं आपको ये बताऊंगा कि एक आम आदमी को जो व्रत नहीं करता है मगर सावन की धार्मिक महत्व को मानता है, उसे सावन की इस पावन महीने में पूरे महीने तक क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए। सावन के महीने और हरे रंग के बीच खास संबंध है। हरे रंग को प्रकृति का प्रतीक माना गया है। वहीं शिव और प्रकृति के बीच भी गहरा संबंध है। शिवजी को पूजा में बेलपत्र, भांग, धतूरा आदि प्रकृति से जुड़ी चीजें ही अर्पित की जाती है। सावन का महीना शुरू होते ही चारों ओर हरियाली छा जाती है और बारिश से मौसम सुहाना हो जाता है। यही कारण है कि सावन के महीने में महिलाएं हरी चूड़ियां और कपड़े पहनती हैं।
लेकिन सावन में हरे रंग का इतना महत्व होने के बावजूद भी इस महीने कई तरह की हरी सब्जियों का सेवन करना वर्जित होता है। आखिर इसका कारण क्या है, आइए जानते हैं। दरअसल आयुर्वेद के अनुसार शरीर में वात, पित्त और कफ तीन तरह के दोष होते हैं। इसलिए शास्त्रों में ऋतुचार्य भोजन यानी मौसम के अनुसार भोजन करने की बात कही गई है। इसके अनुसार सावन यानी वर्षा ऋतु में शरीर में वात बढ़ने लगता है, इसलिए इस महीने ऐसी चीजों का सेवन नहीं करना चाहिए जो वात को बढ़ाती हो। हरी पत्तेदार सब्जियां वात को बढ़ाती हैं। यही कारण है कि सावन महीने में शास्त्र से लेकर चिकित्सक भी इन्हें खाने की सलाह नहीं देते हैं। सावन में भूल कर भी न खाएं ये 20 तरह की हरी सब्जियां। सावन में पालक, गोभी, अजवाइन, हरा प्याज, सरसों का साग, ब्रोकली, जलकुंभी, कासनी, पत्ता गोभी, सौंफ, बथुआ, पुदीना, धनिया, मेथी, मूली के पत्ते, हरा कोलार्ड, सलाद पत्ता, ब्रसल स्प्राउट आदि जैसी हरी सब्जियों को खाने से बचें। साथ ही कुछ ऐसे भी चीजें हैं जिसे सावन के महीने में भूल कर भी नहीं उपयोग करें। सावन महीने में लहसुन प्याज से बना भोजन भी नहीं करना चाहिए। इस महीने मांसाहार भोजन और अत्यधिक तला भुना भी न खाएं। सावन महीने में कच्चा दूध भी नहीं पीना चाहिए, क्योंकि कच्चे दूध से शिवलिंग का अभिषेक किया जाता है। सावन में हरी सब्जियों के साथ ही बैंगन खाने की भी मनाही होती है।